कैफ एट आज के लेक्चर का आगाज़ करते हैं। लेक्चर 62 आज के लेक्चर में हम सब्सटैंटिव प्रोसीजर में दो फर्दर एरियाज को डिस्कस करने जा रहे हैं। एक है प्रोविजन एंड कंटीजेंसीज और दूसरा है नॉन करंट लाइबिलिटीज, जिसे हम लॉन्ग टर्म बोरोइंग्स भी कहते हैं। लेकिन इन एरियाज की तरफ चलने से पहले प्रीवियस लेक्चर में से कोई क्वेश्चन हो तो उसको पूछ लीजिए। प्रीवियस लेक्चर में से कोई क्वेश्चन हो तो उसको पूछ लीजिए। कोई क्वेश्चन नहीं? कोई क्वेश्चन नहीं? जी। हाइब्रिड क्लास में से किसी स्टूडेंट का कोई क्वेश्चन? हाइब्रिड क्लास में से एक स्टूडेंट ने क्वेश्चन पूछा था अकाउंट स्टेटमेंट। अकाउंट स्टेटमेंट ये जैसे बैंक मंथली बेसिस पे अपने अकाउंट होल्डर को स्टेटमेंट भेजता है जिसमें पूरे महीने की ट्रांजैक्शंस होती हैं, ठीक है। उसी तरह डेटर्स और क्रेडिटर्स भी एक दूसरे को मंथली बेसिस पे अकाउंट स्टेटमेंट्स भेजते हैं जिसमें पूरे महीने की ट्रांजैक्शन होती हैं। इसका मकसद ये होता है कि आप हमारी स्टेटमेंट को अपने रिकॉर्ड के साथ मैच कर लें, कहीं कोई एरर या ओमिशन नजर आए तो बता दीजिए ताकि उसको टाइमली बेसिस पे रिजॉल्व किया जा सके। ये होती है अकाउंट स्टेटमेंट। अकाउंट स्टेटमेंट और कंफर्मेशन लेटर में बेसिक डिफरेंस ये होता है कि अकाउंट स्टेटमेंट्स दोनों पार्टीज डेटर क्रेडिटर्स एक दूसरे को भेजते हैं, इसमें ऑडिटर इन्वॉल्व नहीं होता। जबकि कंफर्मेशन लेटर ऑडिटर ऑब्टेन करता है थर्ड पार्टी से, इसमें क्लाइंट इन्वॉल्व नहीं होता, ठीक है। ये डायरेक्ट होता है कंफर्मेशन लेटर जो ऑडिटर डायरेक्टली थर्ड पार्टी से कंफर्म करवाता है। इसलिए हम ऑडिट में यूज तो दोनों को एविडेंस को कर लेते हैं, यानी कुछ जगह पे हम अकाउंट स्टेटमेंट्स को भी चेक कर लेते हैं, कंफर्मेशन लेटर को भी चेक, लेकिन कंफर्मेशन लेटर ज्यादा रिलायबल है। ज्यादा रिलायबल क्यों है, क्या रीजन है? शाबाश, डायरेक्ट है जी। अकाउंट स्टेटमेंट के अलावा कोई क्वेश्चन पूछना चाहते हो पूछ लीजिए।
सर डेटर क्रेडिटर को कंफर्मेशन लेटर जो सेंड करते हैं हम, वो ज़रूरी है कि वो रिप्लाई करे, उसका कोई ज़रूरी है उनके लिए?
डेटर्स और क्रेडिटर्स को जो हम कंफर्मेशन लेटर भेजते हैं तो क्या ज़रूरी है वो हमें रिप्लाई करें? ज़रूरी नहीं है, क्योंकि हम अपने क्लाइंट के ऑडिटर तो हैं, आगे उसके जो डेटर्स और क्रेडिटर्स हैं उनके ऑडिटर तो नहीं है, तो वो ज़रूरी नहीं है कि रिप्लाई करें। नॉर्मली प्रैक्टिस हमें ये बताती है कि 60 टू 70% रिस्पॉन्सेज आ जाती, आ जाया करते हैं, लेकिन अगर रिस्पॉन्स कोई नहीं आता तो हम फिर अल्टरनेटिव प्रोसीजर परफॉर्म करते हैं, ठीक है जी।
अल्टरनेटिव प्रोसीजर।
और कोई question?
Currency notes of high denomination बताओ। Currency notes of high denomination, high denomination.
High denomination, currency notes of high denomination का मतलब है बड़ी वैल्यू वाले नोट, यानी 5000 का और 1000 वाला नोट, ये है हाई डिनोमिनेशन।
यस सर,
इनको देख लें, जो 50 50 100 100 वाले नोट्स है, इन, इनको देखने के ये जेन्युइन है कि नहीं जरूरत नहीं है, सरसरी तौर पे देख लें। 5000 1000 वाले जरा ध्यान से देखिए। और की क्वेश्चन जी,
Have declined significantly. Have declined.
क्या है डिक्लाइन सिग्निफिकेंटली?
Review the list of creditors and compare with previous year to identify major.
हाँ, क्रेडिटर्स हैव डिक्लाइंड सिग्निफिकेंट। हमने इस साल के, ये तो एनालिटिकल प्रोसीजर है, हर एरिया में हम परफॉर्म करते हैं कि इस साल के जो भी आपके एसेट्स लाइबिलिटी है, खास तौर पे इनकम और एक्सपेंस की वैल्यू है, अमाउंट है, उसको पिछले साल के साथ कंपेयर कीजिए। अगर अनयूजुअल इंक्रीज या डिक्रीज है तो उसे हमने क्लाइंट से इन्वेस्टिगेट करना है। अब ये चूंकि कंप्लीटनेस ऑफ क्रेडिटर पे हम परफॉर्म कर रहे हैं तो हमारा असल रिस्क ये होगा कि क्या कोई ऐसे क्रेडिटर्स तो नहीं है जो पिछले साल थे और इस साल है ही नहीं, लिस्ट में नहीं शामिल।
Yes sir.
एक तो ये मसला है, और दूसरा लिस्ट में शामिल है लेकिन अमाउंट कम है, ये भी मसला है, इसका मतलब है कि कंप्लीटली रिकॉर्ड नहीं हुए। ठीक है, तो यही कह रहा है कि कंपेयर करके आप देखिए, इनमें अगर आपको लगे कि अन-, अ, डिक्लाइन हो गया सिग्निफिकेंटली तो आपने इसको इन्वेस्टिगेट करना। और कोई क्वेश्चन? जी, और कोई क्वेश्चन नहीं है जी। चलिए फिर आज के लेक्चर की तरफ चलते हैं। आज भी हम थोड़ा सा, अ, पैटर्न अपना चेंज करते हैं। पहले हम कंसेप्ट को डिस्कस कर लेते हैं, फिर इसके बाद हम पास्ट पेपर के क्वेश्चन की तरफ चलेंगे। जो कंसेप्ट आज हम डिस्कस करने जा रहे हैं पहले, अच्छा, ज़्यादा अहम जो एरियाज है ना वो आप पढ़ चुके हैं। अब इससे ऑनवर्ड जो होंगे आपके एरियाज वो नॉर्मली रिप्रोडक्शन के क्वेश्चन के लिए होंगे। आज जो हम पढ़ रहे हैं प्रोविजन एंड कंटिजेंसीज और नॉन करंट लाइबिलिटीज या लॉन्ग टर्म बोरिंग, ये भी रिप्रोडक्शन के क्वेश्चन के लिए आपको तैयार करवा रहा हूँ। ठीक है, इसमें कुछ किसी हद तक केस स्टडी का एलिमेंट आएगा, वो मैं आपके साथ शेयर कर देता हूँ। लेकिन पहले हम एग्री कर लें, क्या हमें प्रोविजन और कंटिजेंसी के बारे में पता है कि ये क्या है? ठीक है, प्रोविजन क्या है आप अकाउंटिंग में शायद पढ़ते होंगे, हमारे टीचर हमें बताया करते थे अक्रूवल में, प्रोविजन में और कंटिजेंसी में फ़र्क। एक तो होता है ना एक्सपेंस साइड, एक होती है इनकम साइड। एक्सपेंस साइड के लिए तीन वर्ड्स बोले जाते हैं, अक्रूवल, प्रोविजन, कंटी-। अक्रूवल का मतलब वो लायबिलिटी जो कंफर्म है, जिसकी टाइमिंग और अमाउंट कंफर्म है। प्रोविजन का मतलब वो लायबिलिटी जिसकी अमाउंट कंफर्म नहीं है, आप लेकिन अप्रोक्सीमेट कर सकते हैं, आप उसको रीजनेबली उसको मेजर कर सकते हैं, कैलकुलेट कर सकते हैं, वो प्रोविजन है, उसको भी रिकॉर्ड करते हैं। अक्रूवल तो कंफर्म अमाउंट, जैसे बिजली के बिल की अक्रूवल, बिल आ गया है, ठीक है, आपने उसको अक्रूवल रिकॉर्ड करनी है, सैलरीज पता चल गया आपको कितनी है, उसकी अक्रूवल रिकॉर्ड करनी है। और कुछ एक्सपेंसेस होते हैं जिनकी आप estimate, provision for bad debt है, वारंटी है, प्रोविजन रिकॉर्ड करते हैं। और कुछ होते हैं जिनका आउटफ्लो प्रोबेबल या मेजरेबल ही नहीं होता, प्रोबेबल नहीं होता या मेजरेबल नहीं होता, उसे हम कहते हैं कंटीजेंसी या कंटिंजेंट लाइबिलिटी, उसको हम डिस्क्लोज करते हैं। ठीक है, तो ये एरिया याद रखिए, जो अक्रूड लाइबिलिटी, अक्रूअल्स वाला एरिया वो हम कवर कर चुके हैं, सैलरीज की अक्रूअल और जो दूसरे एक्सपेंसेस की अक्रूअल थी। अब ये जो एरियाज है ये है प्रोविजंस एंड कंटीजेंसीज। थ्योरेटिकली उसने दोनों एरियाज को अलग-अलग डिस्कस किया है, हालांकि प्रैक्टिकली दोनों में कोई ज़्यादा फर्क नहीं है। एक ही एग्जाम्पल इसकी है हमारे सिलेबस में मोस्ट सिग्निफिकेंट, वो है लीगल केसेस, लिटिगेशन। अगर वही लीगल केस कंपनी के खिलाफ है, हमारे क्लाइंट के खिलाफ, और फैसला हो चुका है कि भाई इतने पैसे अदा कर दो, कोर्ट का फैसला आ गया, वो अक्रूअल बन जाती है। और अगर केस अभी पेंडिंग है, चल रहा है, फैसला नहीं हुआ, तो देखा जाएगा उसका आउटफ्लो प्रोबेबल एंड मेजरेबल है या नहीं है। अगर आउटफ्लो प्रोबेबल भी हो, मेजरेबल भी हो, तो फिर इसकी प्रोविजन रिकॉर्ड करते हैं, और अगर आउटफ्लो प्रोबेबल नहीं है या मेजरेबल नहीं है तो फिर इसको डिस्क्लोज किया जाता है। ठीक है, अब वही लीगल केस अगर आउटफ्लो प्रोबेबल और मेजरेबल होगा प्रोविजन रिकॉर्ड होगी, और वही लीगल केस, वही लीगल केस अगर आउटफ्लो प्रोबेबल या मेजरेबल नहीं है उसको डिस्क्लोज किया जाएगा। ठीक है, तो याद रखिए एग्जाम में वो आपसे केस स्टडी क्या पूछेगा, इस लर्निंग ऑब्जेक्टिव को सामने रखे, वो आपसे ये नहीं पूछेगा, जहां तक मेरी असेसमेंट है, कि प्रोविजंस को कैसे वेरीफाई करेंगे, इसके प्रोसीजर बताइए। ठीक है, कंटीजेंसीज को कैसे वेरीफाई करेंगे, इसके प्रोसीजर बताइए, नहीं पूछेगा। रिप्रोडक्शन का क्वेश्चन है, रिप्रोडक्शन के क्वेश्चन वो आहिस्ता आहिस्ता छोड़ रहा है, खासतौर पे सब्सटेंटिव प्रोसीजर में नहीं पूछ रहा, बहुत कम हो गया क्वेश्चन को टेस्ट करना रिप्रोडक्शन वाला चैप्टर। केस स्टडी में पूछेगा वो आपको कोई ना कोई लीगल केस देगा और ये लाजमी पूछेगा। इस दफा वाले पेपर में जो आने वाला है किसी ना कि मेरी जजमेंट है, जजमेंट है, और जाहिर है जजमेंट हवाई जजमेंट नहीं है, ये एक्सपीरियंस की बेस पे है, कुछ नॉलेज है, कुछ ट्रेंड का एनालिसिस करके आपके साथ शेयर कर रहा हूँ। लीगल केस का पॉइंट किसी ना किसी क्वेश्चन में वो जरूर पूछेगा। वो हो सकता है रिस्क असेसमेंट का हो, वो हो सकता है सब्सटेंटिव प्रोसीजर का हो, वो हो सकता है रिपोर्ट का हो, वो हो सकता है कोड ऑफ एथिक्स का हो, ये मुझे कंफर्म, लेकिन इसका फेवरेट एरिया तो वो आपसे किसी केस स्टडी में कोई लीगल केस पेंडिंग होगा उसके बारे में पूछेगा, बताइए इसकी अप्रोप्रिएट प्रोविजन या डिस्क्लोजर्स को वेरीफाई करने के लिए आप क्या प्रोसीजर परफॉर्म करेंगे। केस वो किसी भी किस्म का इंक्लूड कर सकता है। हो सकता है कस्टमर ने कोई प्रोडक्ट ने सही परफॉर्म नहीं किया, कस्टमर ने उसका केस फाइल कर दिया। हो सकता है किसी एम्प्लॉय को हमने फायर किया, उसने कंपनी के खिलाफ केस कर दिया। हो सकता है कि प्रोडक्ट ऐसी थी जिससे बहुत से लोगों को नुकसान पहुंचा, गवर्नमेंट ने रेगुलेटरी एक्शन ले लिया। कोई भी केस बना के वो हमसे ये कंसेप्ट टेस्ट करेगा। लेकिन एग्जाम में जब प्रोविजन एंड कंटीजेंसी को टेस्ट करेगा तो वो याद रखिएगा केस स्टडी की शक्ल में टेस्ट करेगा। और केस स्टडी में क्या कहेगा कि आप क्लाइंट के खिलाफ कोई लीगल केस पेंडिंग है, इसमें जो सबसे अहम सोर्स ऑफ एविडेंस है वो तो आपको पता होगा ना क्या होता है। हाँ, लॉयर से कंफर्म करना, लॉयर से उसका ओपिनियन लेना। और आपको याद होगा एक केस स्टडी में शायद हमने ये पढ़ा भी था कि लॉयर ने जबानी कलामी तो कह दिया था कि ठीक है, कंफर्म करने से इनकार कर दिया था। तो अगर लॉयर हमें कंफर्म करने से, एविडेंस देने से इनकार कर दे, वो क्या होता है? स्कोप लिमिटेशन, स्कोप लिमिटेशन। तो वापिस आते हैं प्रोविजन एंड कंटीजेंसी, पढ़ा रहा हूं लेकिन याद रखिएगा कि आपने इसमें से वो पॉइंट पिक करने हैं जो आप केस स्टडी में यूज कर सकते हो। और केस स्टडी में क्या पूछेगा? लीगल केस पेंडिंग है, ये पूछेगा। प्रोविजन एंड कंटीजेंसी, अच्छा पेज के नीचे एंड पे उसने प्रोविजन, कंटीजेंसी और कंटीजेंट एसेट में कुछ फर्क बताया हुआ डेफिनेशन, वो अक्सर आप पूछते हैं और पूछते ही रहते हैं और पूछते ही रहेंगे, लेकिन वो एक जगह पे नोट कर लीजिए। जैसे आप सब्सिक्वेंट इवेंट के बारे में बार बार पूछते हैं ना, उसका मैंने आपको पेज नंबर बता दिया, तो उसी तरह ये प्रोविजन कंटीजेंसी में क्या फर्क है, कंटीजेंट एसेट क्या होता है, कंटीजेंट लायबिलिटी क्या होता है, इसके बारे में जितनी को ऑडिट में कंसेप्ट चाहिए जितना को, वो आपका इस पेज पे है। किस पेज पे है?
147। तो एक 328 था पेज सब्सिक्वेंट इवेंट वाला और एक 147। तो अब आप हाँ जी कंटिजेंसीज के लिए, तो ये कंटिंजेंट प्रोविजन का जब कभी आपने पूछना हो कंटिंजेंट, सर कंटिंजेंट एसेट और लायबिलिटी में क्या फर्क है, पेज पे आ जाए 147। आइए जी, पर बेसिक डिफरेंस मैंने आपको बता दिया। प्रोविजन की रिकॉर्डिंग होगी, इसमें आउटफ्लो प्रोबेबल मेजरेबल होता है, कंटिजेंसी में डिस्क्लोज किया जाता है, आउटफ्लो प्रोबेबल नहीं होगा या मेजरेबल नहीं, दोनों चीजें ट्रू होगी फिर प्रोविजन होगी, एक भी नहीं है और प्रोबेबल या मेजरेबल में से contingency.
मेजरेबल नहीं है।
Obtain a schedule of provision and agree to the financial statements. क्या कह रहा है, क्या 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 समझा रहा है? जितनी भी प्रोविजंस हैं, प्रोविजन फॉर बैड डेट हो, चाहे प्रोविजन फॉर वारंटी हो, चाहे सब प्रोविजन फॉर, सबकी लिस्ट लो, टोटल करो। ये प्रोसीजर हमने डेटर्स में भी किया था, ये प्रोसीजर हमने क्रेडिटर में भी किया था, ये प्रोसीजर हमने इन्वेंट्री में भी किया था, ये प्रोसीजर हमने फिक्स एसेट में भी किया था, याद है? हर एक का रिकॉर्ड डिफरेंट था, कभी लिस्ट ऑफ डेटर, कभी सब्सिडरी लेजर, कभी फिक्स एसेट रजिस्टर, कभी इन्वेंट्री शीट बोल देते थे हम इसको। रिकॉर्ड का नाम फर्क था लेकिन प्रोसीजर सब में सेम था कि डिटेल लिस्ट लो और उसे बैलेंस शीट के टोटल के साथ मैच करो। अच्छा बताइए, अगर एग्जाम में कोई लीगल केस आ गया, उसमें ये वाला प्रोसीजर रेलिवेंट होगा? नहीं, क्योंकि वो तो एक केस की बात कर रहा होगा, ये तो सारी प्रोविजन की बात कर रहा है। बिल्कुल ठीक है, आगे चलते हैं। Review list of ensure it include necessary items, जैसे provision for warranty, redundancy, legal cases, site restoration etcetera, considering auditor's knowledge and by comparing with last year. क्या कह रहा है? उस लिस्ट को पढ़ो और देखो क्या उसमें सारी आइटम जो इंक्लूड होनी चाहिए थी वो है या नहीं। अच्छा, कैसे पता चलेगा कौन कौन सी आइटम इंक्लूड होनी चाहिए थी? अपने नॉलेज की बेस पे कि हमें पता है बिजली का बिल तो पाकिस्तान में आता ही अगले महीने में है, बिजली के बिल की कोई ना कोई प्रोविजन अक्रूवल वगैरह जो है वो होनी चाहिए, अक्रूवल होती है नॉर्मली, या बैड डेट्स होता ही होता, जब भी डेटर्स करो, क्रेडिट सेल करो, बैड डेट होते ही होते हैं, प्रोविजन बैड डेट होनी चाहिए अपने नॉलेज की बेस पे। और क्या, और कैसे पता चलेगा कौन कौन सी आइटम होनी चाहिए?
नॉलेज की बेस पे जजमेंट अप्लाई जजमेंट अप्लाई।
नॉलेज की बेस पे। और जजमेंट भी वही, और लिखा है अभी लास्ट ईयर के साथ कंपेयर कर लें कि जितने पिछले साल प्रोविजन थी इस साल भी सारी आइटम्स होनी चाहिए ना, ठीक है। दो चीजें हैं जब हम कंपेयर करते हैं प्रीवियस ईयर के साथ। नंबर वन, क्या आइटम्स पूरी हैं? नंबर टू, क्या अमाउंट से रीजनेबल है जितनी पिछले साल थी? दोनों चीजें देखनी है आपने। लिस्ट ऑफ क्रेडिटर्स में भी ये देखा था ना, पहला क्रेडिटर पूरे हैं कि नहीं ये भी देखा था, दूसरा क्रेडिटर्स की अमाउंट को भी देखा था। मिस्टर ब्राउन लास्ट ईयर में था, इस साल है ही नहीं, ये भी प्रॉब्लम। और मिस्टर ब्लैक लास्ट ईयर में भी था, इस साल भी है, लेकिन उसकी अमाउंट कम है, ये भी कंप्लीटनेस की प्रॉब्लम। फिर ensure assumptions are reasonable, provisions calculate करते हुए कुछ अजम्पशंस अप्लाई की जाती है, ठीक है, जैसे प्रोविजन फॉर बैड डेट में, ठीक है, प्रोविजन फॉर बैड डेट की एग्जांपल इसलिए नहीं दी कि वो डेटर्स के साथ कवर हो जाता है, वरना वो भी एक प्रोविजन ही है। या प्रोविजन फॉर, uh, रिस्टोरेशन में आप डिस्काउंट करते हैं उसको, वो क्या होती है साइट रिस्टोरेशन कॉस्ट, तो डिस्काउंट रेट रीजनेबल होना चाहिए, वो अनयूजली हाई या लोन। तो अजम्पशन जो प्रोविजन, प्रोविजन चूंकि अजम्पशन पे बेस कर रही होती है अक्सर, तो अजम्पशन रीजनेबल होनी चाहिए।
जी बताइए, ये सेकंड पॉइंट हमारे लीगल केस का अगर क्वेश्चन आ जाता है केस स्टडी, उसमें रेलिवेंट होगा? नहीं होगा, क्योंकि पूरी लिस्ट की बात कर रहा है। अजम्पशंस आर रीजनेबल, हाँ ये, ये, ये हो सकता है बिल्कुल। फिर four, compare the list of provisions with previous year to identify any major provision whose balance was declined significantly. ये तो वही क्रेडिटर वाला वही आ गया, वही उधर एक्सप्लेन कर दिया, दोबारा एक्सप्लेन करने की जरूरत है नहीं। ये वही है कि आप लिस्ट को कंपेयर करके देखें अमाउंट में फर्क तो नहीं है। यहाँ पे टू और फोर में क्या फर्क है? टू और फोर में क्या फर्क है? टू में वो नंबर पूरे कर रहा है कि सारी प्रोविजंस पूरी हो गई थी कि नहीं, चार थी पांच थी ऐसी था, और फोर में अमाउंट्स देख रहा है रीजनेबल हो। Five, for each provision determine whether it meets recognition criteria as per IFRS and has been measured at adequate amount. Her provision के बारे में ये देखो कि क्या ये क्राइटेरिया मीट करता है कि नहीं। इंडिविजुअल लीगल केस में ये आ सकता है कि नहीं? बिल्कुल आ सकता है कि प्रोविजन उसी सूरत में रिकॉर्ड की जाए जब क्राइटेरिया मीट करे। Send confirmation letter to lawyer to confirm recognition and adequacy of provision. Let confirmation letter send करो लॉयर को और उससे पूछो कि बताइए भाई अमाउंट ठीक है कि नहीं। ये तो पूछने की भी जरूरत नहीं है आपसे आएगा कि नहीं आएगा, तो पूछने के भाई ये नहीं आएगा ना फिर प्रोसीजर अगर, तो कोई भी नहीं आएगा लीगल केस में अगर ये प्रोसीजर नहीं। और मुझे याद आया मैंने आपसे पढ़ने को कहा था कंफर्मेशन चैप्टर 14 लर्निंग ऑब्जेक्टिव कौन सा था? सेवन था, जो भी था लास्ट लर्निंग ऑब्जेक्टिव था। कितने स्टूडेंट, कौन सा स्टूडेंट पढ़ के आया? मेरे एक सवाल का जवाब दे। बस एक स्टूडेंट है पूरी क्लास में, आपसे सवाल पूछने की भी जरूरत नहीं है। शाबाश, ये लीजिए, एक ही स्टूडेंट है, एक ही स्टूडेंट है, शाबाश। चले वैसे सबका कंसेप्ट रिफ्रेश हो जाइए, मुझे उसके लिए बता दीजिए। नहीं प्राइस हो गया आपका प्राइस। कंफर्मेशन लेटर जब हम लॉयर को सेंड करेंगे उसमें एक इंफॉर्मेशन तो मैं बताता हूं, कोई और इंफॉर्मेशन आपने बतानी और क्या कंफर्म करते हैं हम उससे list of legal cases confirm करवाते हैं। क्या बताइए क्लाइंट के खिलाफ कौन कौन से लीगल केसेस पेंडिंग है, ये तो वकील को ही पता होगा ना, ये इंफॉर्मेशन कंफर्म करवाते हैं। बताइए इसके अलावा क्या कंफर्म करवाते हैं? हाँ अब हम उनसे पूछेंगे बताइए लीगल केस, तो ये लिस्ट आ गई, लिस्ट के साथ हमें ये भी बताइए कि लीगल केस कंपनी हार रही है कि जीत रही है, आउटफ्लो प्रोबेबल है कि नहीं है, और फिर अगर हार रही है तो इसकी अमाउंट भी बताइए कितनी अमाउंट। लीगल केसेस भी पूछते हैं, आउटकम भी पूछते हैं, फाइनेंशियल इंपैक्ट भी पूछते हैं, तीनों चीजें। लॉयर को लेटर सेंड करेंगे, लिस्ट ऑफ लीगल केस भी पूछेंगे, उसके बाद आउटकम भी पूछेंगे क्या है एक्सपेक्टेड, एक्सपेक्टेड और अमाउंट भी पूछेंगे, फाइनेंशियल इंपैक्ट कितना है। चलिए बहरहाल ये सबसे अहम हमारा लीगल केसेस में प्रोसीजर होगा, इसको खास तौर पे आपने याद करना। Review whether provision have been adjusted in accordance with subsequent events, ये भी अहम है, ये भी लीगल केस में आएगा। क्या कहना चाह रहा है?
ईयर एंड के बाद अगर लीगल केस का डिसीजन हो गया है तो अमाउंट को एडजस्ट करना है, ये समझा रहा है, क्योंकि ये एडजस्टिंग इवेंट है। और वो केस स्टडी याद आ गई जिसमें अक्सर केस स्टडी में होता है ईयर एंड के बाद फैसला होता है कंपनी हार जाती है, तो हमने प्रोविजन रिकॉर्ड करनी होती है कि नहीं करनी, यानी उसे प्रोविजन रिकॉर्ड है तो फिर उसको कंफर्म अमाउंट में बदलना होता है जो भी अमाउंट फाइनल हो लीगल केस। उस केस स्टडी में हम ईयर एंड के बाद केस जीत गए थे, ईयर एंड पे प्रोविजन रिकॉर्ड की थी, याद है? ईयर एंड के बाद केस जीत गए थे, क्लाइंट ने कहा था प्रूडेंस कंसेप्ट है, रहने दो प्रोविजन। हमने कहा था प्रूडेंस कंसेप्ट नहीं है, एडजस्टिंग इवेंट है, एडजस्टिंग इवेंट है, रिवर्स करनी थी शाबाश, और उसने नहीं की थी तो वो मिस स्टेटमेंट थी, याद है? नेक्स्ट रिव्यू वेदर प्रोविजन, अच्छा ये हो गया। इंगेज एक्सपर्ट इफ नेसेसरी, अगर जरूरी हो एक्सपर्ट को इंगेज करो। जैसे लीगल केस में तो हम एक्सपर्ट कर, इसके अलावा बाज़ औक़ात कुछ कैलकुलेशन कम्प्लेक्स होती है ना, तो हमें C F chartered financial analyst को इंगेज करना पड़ता है। वैसे तो हम खुद भी कैलकुलेशन में एक्सपर्ट होते हैं, लेकिन बाज़ औक़ात कुछ या और कुछ केसेस होते हैं, ठीक है, जैसे पेंशन लाइबिलिटी की वैल्यूएशन ना बड़ा कम्प्लेक्स काम होता है, वैसे फर्म भी कर सकती है लेकिन बाज़ औक़ात फर्म अपने काम में बिजी होती है, तो उसके लिए एक्सपर्ट को भी इंगेज, अगर ज़रूरी हो तो प्रोविजन की वेरिफिकेशन में एक्सपर्ट को भी इंगेज करना। लेकिन आपने जो लीगल केस वाला पॉइंट आएगा ना केस स्टडी में, उसमें एक्सपर्ट को इंक्लूड नहीं करना, क्योंकि वो लीगल केस है, केस में लॉयर होता है और आप डिस्कस कर चुके हैं। Obtain written representation from management regarding completeness and adequacy of provisions. ये रिटन रिप्रेजेंटेशन क्या होते हैं? रिटन इंफॉर्मेशन, भाई रिटन रिप्रेजेंटेशन क्या है? Written information from management. Written representation क्या है? Written information from management. Management provide करती है, किसको करती है? ऑडिटर को। कब? एंड में। जबानी कलामी थ्रू आउट ऑडिट, लेकिन रिटन फॉर्म में एंड ऑफ इट। ये क्यों जरूरी होती है? एविडेंस है। जिस तरह किसी लीगल केस में बयान हल्फी जरूरी होता है ना, याद है ना, जो कुछ कहूंगा सच कहूंगा, सच के सिवा कुछ नहीं कहूंगा, उसी तरह हमने भी मैनेजमेंट, जज ये लेता है ना, लेकिन उसके बावजूद फिर फैसला एविडेंस की बेस पे ही करता है, बयान हल्फी की बेस पे कोई जज फैसला नहीं करता। भाई ऐसे ही होता है ना, फैसला तो सबूतों क्या होता है, गवाहों और सबूतों के बयानात की रोशनी में होता है कि उसकी कसम की रोशनी में होता है? नहीं। उसी तरह हमने भी मैनेजमेंट से रिटन रिप्रेजेंटेशन ऑब्टेन करनी होती है। भाई कसम खा के बताओ, सारी प्रोविजन रिकॉर्ड कर लिया, कोई हमसे छुपाई नहीं है, क्योंकि हमें हमारे सीनियर्स ने कहा हुआ है कि अक्सर मैनेजमेंट में not provide complete information, तो इसीलिए हम कहते हैं भाई कसम खा के बताओ कि आपने सारी प्रोविजन, तो मैनेजमेंट यहाँ पे एंड पे मैनेजमेंट से कसम बयान हल्फी भी ले लो, कसम उठवा लो मैनेजमेंट से। क्या कसम उठवा लो? कि सारी प्रोविजन कंप्लीट है और अमाउंट एडिक्वेट है। तो मैनेजमेंट कहती है सर यही कसम लेनी थी तो शुरू में ले लेते, सारा काम तो ना करना पड़ता, सारा काम तो ना करना। यस नहीं, नो सर नो, हम कहें नहीं, ये फिर भी काम करना पड़ता। जब तक जज बयान हल्फी लेते रहेंगे लेकिन फैसला सबूत और गवाहों के बयानात की रोशनी में करते रहेंगे, तब तक हम भी रिटन रिप्रेजेंटेशन भी लेते रहेंगे, लेकिन ओपिनियन फिर भी एविडेंस की बेस पे दिया करेंगे। और ये ऊपर एविडेंस है, ये सारा एविडेंस इकट्ठा किया आपने।
पाकिस्तान में दो तीन साल बाद काम खत्म हो जाना है। ओके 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 ओके, चलिए आगे चलते हैं। ओके, कंटीजेंसी की तरफ चलते हैं। लिटिगेशन, अच्छा पहला कंटीजेंसी। अच्छा कंटीजेंसीज क्या है भला? इसके ये भी आपके जहन में लीगल केस ही है, ये भी लीगल केस, लेकिन ये वो लीगल केस है जो अभी शुरू के स्टेजेस में है, स्टार्टिंग फेज में है। हम्म? कह रहा है follow up contingencies reported in last year. Follow up का मतलब क्या होता है? फॉलो अप का मतलब क्या होता है? अब, अब, बाद में अपडेशन, अपडेटेड इंफॉर्मेशन लेना, अपडेटेड इंफॉर्मेशन लेना। ये कंफर्मेशन में भी यूज होगा। कंफर्मेशन लेटर सेंड किया, जवाब नहीं आया, वो कहेगा फॉलो अप कर। फॉलो अप का मतलब क्या पूछो भाई जवाब क्यों नहीं दिया आपने, जवाब क्यों नहीं दी? तो फॉलो अप करने, पिछले साल की कंटीजेंसी जो थी उनको फॉलो अप किधर गई है? पिछले साल दस थी, इस साल सात हैं, तीन किधर गई हैं? तीन किधर गई है? वो कहेगा तीन सर इस साल रिजॉल्व हो गई हैं। नहीं बल्कि ये नहीं कहेगा, क्या कहेगा सर आ, उनमें से जो पिछले साल दस थी ना, उनमें से पांच इस साल रिजॉल्व हो गई हैं, फिर और दो नहीं आ गए।
दो और आ गए।
ये है फॉलो अप करना। पिछले अगर तो सिचुएशन एज इट इज रहे ना, तो जो हम एज्यूम करते हैं ऑडिट में कि अगर कोई बड़ा इकोनॉमिक चेंज नहीं आया किसी कंट्री में, तो जो पिछले साल के रिजल्ट हैं वही इस साल होने चाहिए। ये हमारी प्रिजम्पशन होती है जिस पे हम ऑडिट स्टार्ट करते हैं कि हर अगर कोई भी चीज चेंज हुई है उसके पीछे रीजन होनी चाहिए, वरना सारी अमाउंट्स वही होनी चाहिए जो कि लास्ट ईयर में थी। ये हमारी अजम्पशन एक्चुअली कभी नहीं ऐसा होता, लेकिन हमारी अजम्पशन होती है ताकि कहीं पे भी कोई चेंज आ रहा है उसकी वैलिड रीजन हम इंक्वायर करें। तो यहाँ पे पिछले साल की जितनी कंटीजेंसीज थी हम क्लाइंट से पूछेंगे बताइए क्या है लिस्ट, उनमें से या तो इस साल वो एडजस्ट हो जानी चाहिए, विड्रॉ हो जानी चाहिए, या इस साल क्लोजिंग में आ जानी चाहिए। ये बिल्कुल ऐसा ही है जैसे बैंक रिकंसिलिएशन स्टेटमेंट में जो पिछले साल की रिकंसाइलिंग आइटम थी, ठीक है, वो ये सारी की सारी इस महीने अगले महीने में भी आ जानी चाहिए, लेकिन कौन सी वाली नहीं आएंगी जो उस महीने में एडजस्ट हो चुकी है, ऐसे ही है ना। तो आपको क्लोजिंग रिकंसाइलिंग आइटम को वेरीफाई, ओपनिंग को भी तो देखना चाहिए कि पिछले साल कितनी थी, उनमें से कितनी इस साल एडजस्ट हो गई, बाकी क्लोजिंग में आ जाए। इसी तरह कंटीजेंसी में कह रहा है फॉलो अप करो, कर लिया जी फॉलो अप। फिर क्या कह रहा है, कह रहा है obtain detail of contingency management inquire approach taken by management to identify कर। मैनेजमेंट से पूछे भाईजान आपके पास लिस्ट है कंटीजेंसी की सारी, एक एक कंटीजेंसी के बारे में पूछे ये क्या चीज है वो क्या चीज है। सबसे बड़ी आइटम्स क्या होंगी, लीगल केसेस। उनसे पूछेंगे भाई आपको कैसे पता चलता है लीगल केसेस आ गया, कंटीजेंसी रिगार्ड करनी है, कैसे पता चल। ये देखिए last line, inquire approach taken by management to identify contingencies. Management कहेगी सर या तो जो जिस बंदे ने हमारे खिलाफ केस करना होता है या तो कंपनी के रजिस्टर्ड ऑफिस में नोटिस भेजता है या हमारे लॉयर्स को नोटिस भेजता है।
तो हम यहाँ से आइडेंटिफाई कर लेते हैं कंटीजेंसी। लेकिन बाज़ औक़ात कभी कभार ऐसा होता है, अखबार में कोई खबर आ जाए ना जिसमें हमें पता चले कि हमारे रेस्टोरेंट में का खाना खा के कुछ गेस्ट बीमार पड़ गए हैं, उन्होंने अभी केस फाइल किया नहीं है लेकिन कर सकते हैं, तो हम वहाँ से भी पिक कर लेते हैं। हम फिर नोटिस आने का इंतजार नहीं करते। क्या करना चाहिए इस केस में नोटिस आने का इंतजार? I S ten thirty seven पढ़ा है ना आप, उसमें एग्जाम्पल है, ये एग्जाम्पल है, वो कहता है क्योंकि इवेंट अगर हो गया तो रिकॉर्ड कर लेना चाहिए। ठीक है, हमने कहा ये अच्छा काम करते हैं आप, बिल्कुल इससे कंटीजेंसी आइडेंटिफाई हो जाएंगी। Check status of contingency subsequent to reporting period. जिस तरह ओपनिंग कंटीजेंसीज को देखा था वो इस साल एडजस्ट हुई कि नहीं हुई, उसी तरह क्लोजिंग कंटीजेंसीज को देखेंगे वो अगले साल एडजस्ट हुई। क्यों? क्योंकि अगर वो नेक्स्ट ईयर में एडजस्ट हो गई तो वो एडजस्टिंग इवेंट है, एडजस्टिंग इवेंट है, उसको उसको अकॉर्डिंगली एडजस्ट कर देंगे। भाई ऐसा ही है।
Yes sir.
Directly communicate letter of inquiry with entity's external legal counsel. ये थोड़ा सा आपको सेंटेंस लग रहा होगा मुश्किल है, लेकिन इसका मतलब एक ही है, क्या लॉयर को कंफर्मेशन लेटर सेंड करो। ठीक है, इसमें लीगल काउंसिल से मुराद लॉयर है, एक्सटर्नल लीगल काउंसिल से मुराद बाहर का। इसका मतलब है बाज़ औक़ात कंपनी का कोई एम्प्लॉय भी होगा लॉयर, कंपनी का कोई एम्प्लॉय भी होगा लॉयर। अगर कंपनी का एम्प्लॉय तो जाहिर है वो इंडिपेंडेंट नहीं है। एक्सटर्नल लॉयर ने हमें कोई रिटर्न कंफर्मेशन दे दे, उसका रिलायबिलिटी ज़्यादा है। अगर वो कोई इन हाउस लीगल काउंसिल हो उसकी रिलायबिलिटी कम होगी। उस सूरत में हो सकता है कि हम अपने किसी लॉयर से राब्ता करके उसे केस की डॉक्यूमेंट्स पढ़ाएं और कहें कंपनी का लॉयर तो कहता है वो जीत जाएंगे, आप बढ़ के बताइए इस तरह के केसेस में क्या होता है। वकीलों को प्रेसिडेंट का पता होता है, प्रेसिडेंट समझते हैं पास्ट में इस तरह के केसेस का क्या नतीजा निकला था, वही वो बता देते हैं उस हिसाब से। फिर to identify undisclosed contingencies, to identify undisclosed contingencies, कि जो कंटीजेंसीज, अच्छा ये ज्यादा रिस्की है, जो रिकॉर्डेड अमाउंट की वेरिफिकेशन ये भी ठीक है होनी चाहिए, लेकिन अनरिकॉर्डेड लायबिलिटी साइड पे आपको पता है अनरिकॉर्ड होने का कंप्लीटनेस का रिस्क ज्यादा है। Inquire management including in house legal counsel से पूछे कोई सर अनडिस्क्लोज कंटीजेंसी तो नहीं है जो आपने ना बताई हो, डेफिनेटली वो क्या कहेंगे कोई नहीं है, लेकिन पूछना फिर भी फर्ज है, हुज्जत पूरी कर दें। Review minutes of meeting of those staff governance and communicate between entity and sector. हाँ, मिनट्स ऑफ मीटिंग पढ़ ले, अगर कोई ऐसी चीज हुई जो उन्होंने हमें नहीं बताई हुई ना, मिनट्स में लाजमी होगी, ये अहम कंसेप्ट है। मिनट्स में मीटिंग में डिस्कस हुई होगी और मिनट्स में उसका रिकॉर्ड होगा, लेकिन उसके लिए मिनट्स ऑफ मीटिंग पढ़ना पड़ेंगे, जो अक्सर हम लोग नहीं पढ़ते थे, वो लंबे से होते थे, बड़े से होते थे और अजीबो गरीब सी बातें उस वक्त स्टूडेंट होते थे, हमें हमें सारी बातें फारग ही लगती थी, लेकिन अब पता चलता है कितने बड़े बड़े बिजनेस प्रपोजल की डिस्कशन होती थी, बिजनेस इंसाइट होती थी उन लोगों की, बिजनेस के गुरु होते हैं सारे डायरेक्टर्स, वो अगर मिनट्स पढ़ते हैं ना तो बिजनेस सेंस भी डेवलप होती है कि बिजनेस में डिसीजन मेकिंग कैसे करता है। लेकिन बहरहाल हमें उससे क्या, हमने कहा ना हमारा बिजनेस ना हमारा लेना ना देना, लेकिन बहरहाल आप प्रैक्टिकल लाइफ में जब आप जाते हैं तो फिर अपने क्लाइंट्स को आपको एडवाइस करना पड़ता है, तो वो काम आती है चीज़ें। Review legal expenses account, हालांकि लीगल एक्सपेंस का एरिया नहीं है। वो कहता है इसके पीछे कंसेप्ट क्या है? कंसेप्ट ये है कि ऐसा तो हो सकता है क्लाइंट किसी लीगल केस के बारे में आपको ना बताए, लेकिन ऐसा नहीं हो सकता उसकी पेमेंट ना करे वकील को। इसीलिए हम क्या करते थे, मुझे याद है जब मैं जूनियर था, पहला मेरा ऑडिट क्लाइंट था, उससे पहले एक नॉन इंश्योरेंस क्लाइंट था, वैल्यूएशन करनी थी कंपनी के शेयर्स की, पहला क्लाइंट जो था मेरा। फिर बाद दूसरे क्लाइंट में वो एक बैंक था, तो उसमें मेरे सीनियर ने मुझे जो एरिया दिया एक्सपेंस, वो था लीगल एक्सपेंसेस का। और मुझे आज तक याद है सीनियर ने कहा था इसमें हर आइटम को वेरीफाई करना है। तो मैं बड़ा हैरान हुआ, मैंने कहा सर ऑडिट में तो लिखा हुआ है मटीरियलिटी लेवल, सैंपल बेसिस, तो आप कह रहे हैं इसमें से हर आइटम को सेलेक्ट करना है, हंड्रेड परसेंट सिलेक्शन करनी है। तो उस वक्त सीनियर ने समझाया कि कुछ सारे ऑडिट में हंड्रेड परसेंट नहीं करवा रहा, कुछ एरियाज पे हंड्रेड परसेंट टेस्टिंग करवा रहा हूं। और इसका क्यों करवा रहा हूं? क्योंकि इनमें रिस्क ज्यादा है। तो बताने लगा लीगल एक्सपेंस, मैंने कहा लीगल एक्सपेंस तो छोटा सा है, ये चार पांच लाख का है, उस वक्त चार पांच लाख भी बहरहाल बड़े अमाउंट होती थी, लेकिन कंपैरेटिवली स्मॉल एक्सपेंस था। मैंने कहा सर आप कहें तो साथ ही रिपेयर एक्सपेंस पड़ा हुआ है, एडवर्टाइजमेंट पड़ा हुआ है, ये मिलियंस में, इसको ना कर लो। उनका नहीं नहीं, इस लीगल एक्सपेंस एरिया को मैं इसकी अमाउंट की वजह से वेरीफाई नहीं करवा रहा, रिस्क की वजह से। इसको वेरीफाई करते हुए हमने असल में लीगल एक्सपेंस को वेरीफाई नहीं करना, वो लीगल केसेस कंप्लीट हमें क्लाइंट ने बताया कि नहीं, वो वेरीफाई करना। तो मेरा टास्क ये था, उसमें जो प्रोसीजर था वो ये था कि लीगल एक्सपेंस में सारे वाउचर्स को निकालना है, उनकी सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट पढ़नी है कि कौन सा एक्सपेंस किस केस की पेमेंट है, और उस केस को जो क्लाइंट ने हमें लिस्ट दी थी साथ में मैंने टिक लगाना था कि ये वाले केस की पेमेंट है, ये लिस्ट में मौजूद है, ये वाले केस की पेमेंट है, ये लिस्ट में मौजूद है। अगर क्लाइंट ने आपको कोई लिस्ट में केस इंक्लूड नहीं किया, पेमेंट तो की होगी ना, जब आप लीगल एक्सपेंस को रिव्यू करेंगे और जिस जिस पेमेंट पेमेंट जिस जिस केस की है उसे इंश्योर करेंगे कि लिस्ट में आ जाए, अगर कोई क्लाइंट ने हमें इन्फॉर्मेशन नहीं दी वो पकड़ी जाएगी, पेमेंट तो की होगी। ये है रिव्यू लीगल एक्सपेंस का अकाउंट। हालांकि वेरिफिकेशन एक्सपेंस की नहीं कर रहे, वेरिफिकेशन प्रोविजन एंड कंटीजेंसीज की है, लेकिन लीगल एक्सपेंसेस रिव्यू करने से जो अनआइडेंटिफाइड लीगल केसेस हैं वो सामने आ जाएंगे। Review business press and journal for possible industry wide contingencies. बाज़ औक़ात कुछ कंटीजेंसीज होती हैं जो सारी इंडस्ट्री को अफेक्ट करती हैं, ठीक है, जैसे वो एपीएस वाला अटैक जब हुआ उसके बाद सारी एजुकेशन इंडस्ट्री में उन्होंने एक कंटीजेंसी इंपोज कर दी, क्या कि आप सब ने अपनी प्रेमिसेस के इर्द गिर्द सिक्योरिटी में खारदार तारें लगानी है, सिक्योरिटी कैमरा पर, अगर नहीं तो फिर आपको पेनल्टी पे करना पड़ेगी, हो सकता है आप लाइसेंस कैंसिल हो जाए, कॉलेज बंद हो जाए, स्कूल कॉलेज वगैरह जो भी। तो इसलिए कुछ बाज़ औक़ात ऐसे कंटीजेंसीज होती है या ऐसे इवेंट्स होते हैं जो किसी एक कंपनी को नहीं पूरी इंडस्ट्री को अफेक्ट करते हैं। वो आपको कहां से पता चलेंगे? बिजनेस न्यूज वगैरह से, न्यूज़पेपर से, न्यूज़पेपर से। अब बाज़ औक़ात पाकिस्तान में तो शायद चंदे की न्यूज़पेपर है जो कि बिजनेस न्यूज़ पे बेस कर रहे हो, ठीक है, वैसे कोशिश किया करें कभी कभार टाइम फ्री हो तो बिजनेस न्यूज़ को सरसरी तौर पे देख लिया करें, ठीक है, बाकी के अखबार नहीं, वो टाइम वेस्टेज है, कुछ नहीं निकलता उनमें से। बिजनेस न्यूज़ में फिर भी कुछ ना कुछ लर्निंग के लिए अच्छी चीज़ें होती हैं, तो उसमें आपको किसी इंडस्ट्री में क्या चल रहा है, क्या इवेंट्स हो रहे हैं, उसके बारे में इंफॉर्मेशन होती है। हमारे पार्टनर होते थे ना, वो उनको पता होता था, साल के बाद आते थे क्लाइंट पे, लेकिन उन्हें छः सात महीने पहले उस क्लाइंट के हवाले से जो खबर किसी अखबार में आई थी ना, उनको पता था, याद रखते थे, वो नोट करके रख लिया करते थे अपनी डायरी में या जो भी उनके वर्किंग पेपर होते थे कि इस क्लाइंट में ये सब्सिक्वेंट एक आग लगी थी हमारे क्लाइंट के एक वेयर हाउस में, वो थी साल के दौरान में कोई अप्रैल मई में, ये रेंट के बाद जब आए हमें नहीं पता था उसका, क्योंकि हमारी प्लानिंग तो बाद में हुई। ये रेंट पे आए तो पार्टनर ने आते ही ये सवाल पूछा, हम इन्होंने उसका ट्रीटमेंट क्या किया है? हमने कहा सर हमें तो अभी इस बारे में कुछ इन्फॉर्मेशन ही नहीं है। मतलब हालांकि अब तकरीबन हमें महीना हो गया था, लेकिन पता ही नहीं था, क्लाइंट भी नहीं बताता। क्लाइंट कहता है जो खुद नहीं पूछ रहा हमें क्या जरूरत है बताने की, ठीक है। तो पार्टनर ने इस तरह किसी ने नोट किया। तो जब आप, अ, ये न्यूज़पेपर्स वगैरह पढ़ते हैं, बिजनेस प्रेस जर्नल्स पढ़ते हैं, तो इससे आपको उस इंडस्ट्री या उस कंपनी से रिलेटेड इंफॉर्मेशन जो कंटिजेंसीज का बायस होती है वो पता चल जाता है। किसी वैसे, अ, एग्जाम्पल बता सकते हैं, अ, न्यूज़पेपर की जो जिसमें बिजनेस फोर्ब्स नहीं, पाकिस्तान में जो पा-, जिसमें पाकिस्तान से रिलेटेड खास तौर पे खबरें आती हो, डॉन में, डॉन जी जी हाँ, हाइब्रिड क्लास में है किस
नेशनल
जी, बिजनेस रिकॉर्डर, शाबाश, हाँ ये, ये अच्छी एग्जांपल दी है, पाकिस्तान से रिलेटेड न्यूज आती है। चले बहरहाल, obtain written representation from management regarding completeness of, ये वही रिटन रिप्रेजेंटेशन आ गई, क्लियर जी। ये है हमारे प्रोविजन एंड कंटीजेंसी के एरियाज। अच्छा, अब आगे चलते हैं लॉन्ग टर्म बोरिंग। इसमें कोई प्रॉब्लम तो नहीं, मुश्किल तो नहीं कोई? अच्छा, सबसे मुश्किल प्रोसीजर आपको कौन सा लगा प्रोविजन एंड कंटीजेंसी में? कोई भी नहीं। और सबसे अहम कौन से वाला लगा?
जो लॉयर को सेंड करना।
लॉयर को कंफर्मेशन लेटर सेंड किया, वो अहम था। और रिव्यू लीगल एक्सपेंस, वो भी इंटरेस्टिंग था, ठीक है जी। फिर ये जरूर आपने लिख लेने हैं सोल्यूशन। नेक्स्ट हमारा एरिया है लॉन्ग टर्म लाइबिलिटीज, ठीक है। लॉन्ग टर्म लाइबिलिटीज में नॉर्मली क्या चीजें होती हैं? बैंक लोन्स हैं, बिल्कुल यही होंगे। क्या एविडेंस होगा, क्या प्रोसीजर जजमेंट की बेस पे? सबसे अहम आपका एविडेंस क्या होगा, डॉक्यूमेंट्री एविडेंस क्या होगा? लोन एग्रीमेंट, शाबाश। अब लोन या लीज एग्रीमेंट, ठीक है, अगर, अगर वो क्वेश्चन में कह दे कि वो लीज लाइबिलिटी है। अच्छा, अगर लोन लिया, एक तो होगा लोन लिया हुआ एक होगा रीपे किया होगा। क्या हमने लॉन्ग टर्म बोरोइंग को वेरीफाई करते हुए सिर्फ जो लोन लिया उसको वेरीफाई करना है कि रीपेमेंट्स को भी? रीपेमेंट्स को भी, बिल्कुल। अच्छा, इसका मतलब है जिस तरह फिक्स एसेट का शेड्यूल बना था ना, अगर मैं आसानी के लिए कोई मिलता जुलता शेड्यूल बनाना चाहूं तो लॉन्ग टर्म लोन का भी बना सकता हूं। अगर शेड्यूल बन जाए तो आपका काम आसान, आपने सिर्फ एक टारगेट जहन में रखना है कि इस शेड्यूल के अंदर हर आइटम को मैंने वेरीफाई करना है। तो अगर मैं लॉन्ग टर्म लोन का रफ सा शेड्यूल बनाऊं, ये है जी लॉन्ग टर्म बोरोइंग्स, इसमें सबसे पहले क्या आएगा? ओपनिंग, ये आएगा loan from MCB, UBL, ठीक है, और हो सकता है किसी डायरेक्टर से लोन लिया हो, डायरेक्टर से भी तो ले सकते हो। फिर इसके बाद ये क्या होगा? हाँ, amount received, received during the year, repaid, interest अलग से होगा, वो इंडिविजुअल लोन को वेरीफाई करते हुए करेंगे। एमसीबी 100 मिलियन स्टार्ट में था, पेमेंट कर दी 30 की, रिमेनिंग 70। स्टार्ट में कोई नहीं था, ड्यूरिंग the year 50 आया, स्टार्ट में 25 था, ड्यूरिंग the year 25 0। ये कुछ शेड्यूल है हमारे पास। हर एक को अलग अलग वेरीफाई करेंगे कि इकट्ठा क्या करेंगे? स्टेप नंबर 1, प्रीवियस ईयर के साथ एग्री कर लिया, फिर बैंक से कंफर्म, बैंक स्टेटमेंट से पेमेंट्स कंफर्म कर ली और रिसीट कंफर्म कर ली। जो during the year new loan लिए उनकी अप्रूवल भी ले ली और लोन एग्रीमेंट भी ले लिया। फिर लोन एग्रीमेंट को पढ़ा हर एक केस में, किस लिए? ताकि देखा है टर्म्स एंड कंडीशन। एक तो ये देखे कि जो रीपेमेंट हो रही है वो लोन की टर्म्स एंड कंडीशन के मुताबिक हो रही है कि नहीं, और दूसरा कहीं सबसे अहम केस स्टडी में टेस्ट कर सकता है, अहम पॉइंट क्या, लोन एग्रीमेंट को पढ़ के हमने ये देखना है किसी कंडीशन की वायलेशन तो नहीं की। ये बहुत अहम पॉइंट है, बहुत अहम पॉइंट है, ठीक है। प्रैक्टिस में मैंने कभी नहीं ये लोन एग्रीमेंट पढ़ा, आते थे उसमें सिर्फ कुछ चीजें होती थी फाइनेंशियल, लोन एग्रीमेंट में ना बहुत सी चीजें एग्री की जाती है, फाइनेंशियल भी नॉन फाइनेंशियल भी, ठीक है। अब, अब आके एहसास होता है कि प्रैक्टिस में कितने सीखने के मौके थे, लेकिन हम सिर्फ ये कि जी बस काम से जान छुड़ाए तो नहीं किया करते थे, हालांकि पढ़ते तो कुछ और ही लेवल होता। बहरहाल तो हम एग्रीमेंट को पढ़ते थे, पढ़ते जरूर थे, लेकिन उसमें सिर्फ जब फाइनेंशियल एलिमेंट्स वाली चीजें होती थी तो उनके ऊपर फोकस करते थे। हालांकि नॉन फाइनेंशियल में भी अगर कोई कंडीशन एक भी ऐसी आ गई ना जिसकी वायलेशन है, तो वो सारे का सारा जो लोन की अमाउंट होती थी वो इमीडिएटली रिपेबल हो जाती थी। नॉन फाइनेंशियल कंडीशंस का भी इंपैक्ट होता है फाइनेंशियल स्टेटमेंट पे, तो हमें इसीलिए लोन एग्रीमेंट को आपने जब कभी प्रैक्टिस में भी मौका मिले तो जरूर पढ़िए, टाइम हो तो जरूर पढ़िए। अगर क्लास ना ना हो उस दिन रिपोर्टिंग की बीएफडी की, तो फिर जरूर पढ़िए। हाँ अगर क्लास है तो फिर क्लास ले, क्लास लेके बाद वापस, हाँ पिक्चर नहीं ले ले, कॉन्फिडेंशियल इंफॉर्मेशन है। हाँ जी जी, ये ना हो व्हाट्सएप ग्रुप पे शेयर कोई और करते हो, शेयर हो जाए एग्रीमेंट क्लाइंट का कॉन्फिडेंशियल। चलिए अब हम देखते हैं कि वो हमें क्या बता रहा है। तकरीबन कम बेश यही चीजें बता रहा होगा, अगर कोई नई चीज आई तो हम उसको चेक कर लेंगे। अब देखते हैं हमारी जजमेंट और उसके प्रोसीजर कितने मैच करते हैं।
पहला, obtain schedule of all borrowings with opening balance, new borrowings, repayment, closing balance and the balance with, ये रूटीन का प्रोसीजर सारे, यही प्रोसीजर फिक्स में भी था, इन्वेंट्री में भी था, डेटर्स में भी था, क्रेडिटर्स में भी था, सब में तकरीबन ये रूटीन का प्रोसीजर होता है, एग्री करना होता है। Inspect loan agreement for each loan, चाहे नया है चाहे पुराना है, लोन एग्रीमेंट को इंस्पेक्ट किस लिए, आगे रीजन बता रहा है। फॉर सिक्योरिटीज, सिक्योरिटी के तौर पे क्या चीजें है भाई, रीपेमेंट शेड्यूल क्या था, उसके लिहाज से करंट और नॉन करंट की क्लासिफिकेशन भी करनी होती है और ये भी देखना होता है उसके लिहाज। बल्कि मुझे केस स्टडी याद आ गई, केस स्टडी याद आ गई, उसमें उसने रीपेमेंट शेड्यूल दिया था। अब फर्ज कीजिए अगर वो आपसे कहता है ओपनिंग में हंड्रेड मिलियन है और ये ओपनिंग में ये हंड्रेड मिलियन दस इक्वल इंस्टॉलमेंट्स में पे होगा क्वार्टरली, क्वार्टरली ओपनिंग में कितना है हंड्रेड मिलियन, दस क्वार्टरली इक्वल इंस्टॉलमेंट में पे होगा और क्लोजिंग में पेबल है सात मिलियन। प्रॉब्लम है कि नहीं? ये केस स्टडी में से एक क्वेश्चन उठाया मैंने और ये मुश्किल केस स्टडी थी। प्रॉब्लम है कि नहीं? हाँ जी, सेवंथ हैंड पे गलत है, शाबाश। क्यों गलत है? सिक्स होना चाहिए। ओपनिंग में अगर हंड्रेड है, हंड्रेड है, हर महीने हर क्वार्टर के बाद टेन पे हो रहा है, तो साल में चार क्वार्टर होते हैं, चार पेमेंट होनी चाहिए, तो हंड्रेड की बजाय सिक्सटी होना चाहिए क्लोजिंग बैलेंस शीट में, इस साल क्लोजिंग में वो सेवेंटी था। इसका मतलब है टेन यहाँ तो पे नहीं किया, यहाँ पे किया तो किसी और जगह रिकॉर्ड हो गया है। इसको ये रिस्क असेसमेंट का क्वेश्चन था नेक्स्ट चैप्टर का, हमने इसमें रिस्क असेस करना था। फिर इसे भी आगे, ये तो आसान था, अब इसे भी अगला, इससे भी मुश्किल उसी केस स्टडी में था। क्या उसने कहा था इंटरेस्ट रेट है टेन परसेंट और एक्सपेंस अकाउंट में रिकॉर्ड हुआ हुआ था टेन मिलियन, इंटरेस्ट रेट था तो हंड्रेड मिलियन में टेन परसेंट, टेन में, हाँ शाबाश, ये ये पॉइंट था, ये पॉइंट था। क्या आपने इंटरेस्ट कैलकुलेट करना है आउटस्टैंडिंग अमाउंट पे, वो सौ मिलियन पे तीन महीने के लिए है, फिर उसके बाद नाइन्टी मिलियन पे तीन महीनों के लिए, फिर एटी पे तीन मिलियन के लिए, फिर सेवेंटी, ये कैलकुलेट आसान थोड़ी थी, आपने पहले नहीं की होगी ये कैलकुलेशन, की हुई है? मैंने तो नहीं सिखाया। अच्छा अकाउंटिंग, अकाउंटिंग पढ़ी हुई है आपने? बी आर एस बनानी तो ना आई, ऐसे चार्टर्ड अकाउंटेंट। ये आपका बैच भी मशहूर, मैं मशहूर करूंगा ऐसा चार्टर्ड अकाउंटेंट का बैच जिसको बी आर एस नहीं बनानी आती, तुमने कभी सीखी नहीं बी आर एस बनानी, ये मैं मशहूर करूंगा। आपको बताया था? हाँ वही ठीक है, चलिए आगे चलते हैं। कह रहा है न्यू बोरिंग के लिए चेक का भाई होना चाहिए, जाहिर है, वो फिक्स एसेट खरीदा था छोटा सा, उसके लिए अप्रूवल थी, बेचा था उसके लिए अप्रूवल थी, इसके लिए अप्रूवल नहीं होगी लॉन्ग लोन के लिए? बिल्कुल होगी, बिल्कुल होगी, ठीक है। From minutes of BOD or relevant meeting, also check that relevant statutory requirement have been complied. क्या लोन के हवाले से स्टैट्यूटरी रिक्वायरमेंट होती है कोई? कहां लिखा है?
कैप सेवन चैप्टर सेवन में। सेवन था कि कौन सा था? आगे पीछे था। मॉर्टगेज एंड चार्जेस जब कभी लोन लेंगे रजिस्टर यही कह रहा है। रिक्वायरमेंट्स देख लो, हमने भी देखना है रजिस्टर हो गया कि वरना तो अनसिक्योर्ड होगा। फिर confirm loan repayment during the year with payments recorded in cash ये था, इसके ऊपर उसने केस स्टडी बना ली थी, इन दो के ऊपर। इन दो के ऊपर रिप्रोडक्शन का क्वेश्चन नहीं बनाया उसने। आपको रीपेमेंट शेड्यूल देके अमाउंट दे दी बैलेंस शीट की भी इनकम स्टेटमेंट की, ना बैलेंस शीट की ठीक थी, ना इनकम स्टेटमेंट का इंटरेस्ट ठीक था। ये समझ आ रहा है लोन एग्रीमेंट लीजिए और उसमें देखिए रीपेमेंट उसके मुताबिक हो रही है कि नहीं इंटरेस्ट एक्सपेंस भी एक्यूरेटली कैलकुलेट हो रहा है कि नहीं टर्म्स ऑफ द लोन के साथ। ये दोनों कंसेप्ट समझ आ रहे हैं? ठीक है? With cash book entries bank ठीक है। Send confirmation letter to lender to confirm outstanding balance कितने इस, इस, तीन तीन है तो इसमें से कितनों को दो को भेज दे? तीनों को भेज दे। भाई इसका बैलेंस तो जीरो आ रहा है नील हो गया। फिर भी ये तो क्लाइंट ने कहा है ना हमने कंफर्म करना है। जैसा bank account during year close हो जाए उसको कंफर्मेशन लेटर भेजते हैं कि नहीं भेजते?
भेजते हैं।
लॉयर को भी भेजो। Inquire management about compliance with covenant covenant क्या होता है? Conditions of the loan loan agreement है उसकी condition also perform test of control related to such compliance ये लाइन ही आपको समझ आई होगी शर्तिया। क्या कह रहा है? कह रहा है टेस्ट चेक करो कि क्या उन कंडीशन की कंप्लायंस हो रही है कि नहीं हो रही। अगर लोन एग्रीमेंट लिखा था कि पहले इंटरेस्ट पे होगा, बाद में डिविडेंड तो देखो इंटरेस्ट के बगैर डिविडेंड पे तो नहीं हो गया। अगर लोन एग्रीमेंट में लिखा था कि कम से कम current ratio two ratio one होनी चाहिए तो देखिए कहीं रेशो कम तो नहीं होगी। टेस्ट टेस्ट करे मतलब चेक करे कि क्या सिर्फ़ कंडीशन को पढ़ नहीं लेना, कंडीशन को चेक भी करना पूरी हो रही है कि नहीं। Presentation and disclosure review maturity dates of loan to ensure proper current और नॉन करंट है। मैच्योरिटी डेट देख ले कौन सी रीपेमेंट शेड्यूल से पता चल जाता है ये। Ensure adequacy of disclosure interest rate repayment terms of securities का डिस्क्लोजर आता है। सिक्योरिटीज का तो कंफर्म आता है तो पता ही है ना आपको। इंटरेस्ट रेट का भी आता है, कभी डिस्क्लोजर बनाए जिसमें हम देखते हैं कि ranging interest rate range from ten percent to fifteen percent
Yes sir.
ये है, ये कभी कभी फाइनेंशियल स्टेटमेंट में इंटरेस्ट रेट आप देखा है नोट्स अकाउंट्स में डिस्क्लोज हुआ हो? कभी नहीं देखा, कभी। अच्छा आप अब इसका जवाब नो ना कह दीजिएगा खुदा के वास्ते। आपने कभी जिंदगी में किसी एक कंपनी की एनुअल रिपोर्ट को पूरा पढ़ा है? सिर्फ फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स को पढ़ा, डिस्क्लोजर सारे? डिस्क्लोजर सारे पढ़े हैं? कितने स्टूडेंट्स ने पढ़ा है? कितने स्टूडेंट्स ने? शाबाश शाबाश। डिस्क्लोजर मैंने बताया ना, हमारे एक सीनियर होते थे, फारिग टाइम में क्या होता था, हर एक का शौक होता ना, जैसे किसी का शौक है फारिग टाइम में फेसबुक, किसी का शौक है व्हाट्सएप, किसी का शौक है यूट्यूब, किसी का क्या नेटफ्लिक्स वगैरह वगैरह, क्रिकेट, और एक शौक तो सबका ही है,
Cricket cricket.
शरासत के लेक्चर।
है ना, फारिग टाइम में ऑडिट की रिवीजन करना।
तो हमारे सीनियर का एक शौक था, मेरे सीनियर थे, मैं बड़ा इंप्रेस हुआ। फ्री टाइम मिलता था ना, वो किसी कंपनी की फाइनेंशियल लिस्टेड कंपनी की फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स लेके स्टैंडर्ड साथ रखते थे और लिस्टेड और डिस्क्लोजर में से गलतियां निकाला करते थे। ये स्टैंडर्ड ये डिस्क्लोजर रिक्वायर करता, बड़ा मुश्किल होता है, हर पेज पे गलती नहीं निकलती, लेकिन उनकी इतना इतनी प्रैक्टिस मैच करते रहते थे। अच्छा ये स्टैंडर्ड है, ये डिस्क्लोजर रिक्वायर करता है, लिस्ट दे दे, टिक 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 इधर से इधर लिस्टेड कंपनी में टिक, टिक, और ये पता चलता है डिस्क्लोजर नहीं है। तो उनकी ये आदत, अब आप खुद सोचें वो इस तरह के प्रोफेशन में भी लोग हैं, तो उनका वो अपनी स्टूडेंट लाइफ में इस तरीके से काम करते थे, तो प्रोफेशनल लाइफ में कहाँ पे हो। तो कोशिश करें, टाइम ज़ाया करना भी एक ऑप्शन है, वो भी कर लें, कोई फर्क नहीं पड़ता किसी को, वो भी कर सकते हैं, लेकिन इस तरह की चीज़ें आपको बाद में काम देंगी, क्योंकि ये जो एज है ना, आपको इस चीज़ का एहसास नहीं, मुझे इस चीज़ का एहसास है कि ये एज, इसमें जितना टाइम आपके पास होता है, जितनी एनर्जी होती है ना, उसके बाद कभी इतना टाइम इतनी एनर्जी नहीं मिलती। ठीक है, मुझे यही अफसोस है कि मैंने अपनी ज़िंदगी में जो मेहनत करना, मैं भी उसी तरह नॉर्मल बस टाइम गुजारा और समझ ऑफिस जाते थे, जिस दिन कोई काम नहीं करते थे ना, तो समझते थे कामयाब हो गया आज। आज को अफसोस होता है उन सारे सालों पे जो इस अप्रोच के साथ गुजारे। अब काम करना भी चाहे ना तो बाज़ बात नहीं कर पाते, लेकिन ये एज जो है ना, इसमें जितना काम, इस काम से काम करने की आदत डालें और काम करें, नई चीज़ें सीखें, ये आपको मल्टीप्लायर फैक्टर देगा आपकी फ्यूचर लाइफ में। ये वाली चीज़ें तो अवेलेबल हैं, जो भी अभी भी ऑप्शन है ये तो रहेंगी, लेकिन काम करने का टाइम फिर हाथ नहीं आएगा, आगे आपकी मर्जी है। अब हम चलते हैं हाँ जी पास्ट पेपर्स की तरफ। ठीक है, दो ही एरियाज थे, हमने कंप्लीट कर लिए। क्वेश्चन है भाई, कोई प्रॉब्लम तो नहीं? अच्छा, लॉन्ग टर्म बोरिंग में सबसे मुश्किल प्रोसीजर कौन सा लगा आपको? कोई और सबसे अहम कौन सा लगा? लोन एग्रीमेंट पढ़ना, कंफर्मेशन लेटर सेंड कर, और लोन एग्रीमेंट की कंप्लायंस। केस स्टडी में अगर उसने किसी कंडीशन को एक्सप्लेन करके कह दिया नॉन कंप्लायंस हुई है, फौरन वो कहेगा लोन की अमाउंट छोटी सी है, या, या कहेगा सॉरी वो जो कंडीशन है ना, वो कंडीशन वो छोटी सी है, हाँ हो तो गई, शाबाश। और फिर हमें क्वालिटेटिव मटेरियलिटी का कंसेप्ट सी फैप लेवल पे उसने कंसेप्ट टेस्ट किया था। उसने कहा लोन है, उसकी कंडीशन की वायलेशन हुई है थोड़ी सी, लेकिन अगर इसको करेक्ट करवाते हैं ना, करेक्ट करवाते हैं, वो कोई मिसस्टेटमेंट थी, उस मिसस्टेटमेंट की अमाउंट इमटीरियल थी, लेकिन उसने कहा अगर इसको करेक्ट करवाओ तो लोन एग्रीमेंट की एक कंडीशन वायलेट हो जाएगी। लोन कंडीशन की अमाउंट स्मॉल थी, तो क्या इमटीरियल इफेक्ट आना चाहिए था? Quantitatively immaterial, qualitatively material. Question 11, खैर, while reviewing the list of trade and other payables at BSc Limited, you have noticed that one of the trade creditor is not in the list. One of the trade creditor is not in the list. कौन सी assertion effect? Completeness effect हुई, completeness की assertion गलत हुई, liabilities complete नहीं है। State any two audit procedure to be performed in relation to completeness assertion for trade payables. अब देखिए, वो देखिए लेटेस्ट क्वेश्चन लग रहा है कि हाँ ज्यादा पुराना नहीं है, पाँच छह साल पुराना है। अब उसने अप्रोच चेंज करना शुरू कर दी थी, अब पूरा एरिया नहीं पूछा उसने। क्रेडिटर किसको अंडरलाइन करेंगे, किन दो अल्फाज को अंडरलाइन करेंगे? तीन को, सिर्फ तीन अल्फाज अंडरलाइन करने हैं, कौन से करेंगे?
ट्रेड पेबल्स जिससे पता चलेगा एरिया कौन सा है, कंप्लीटनेस जिससे पता चलेगा असर्शन कौन सी है, और टू, दो प्रोसीजर बताने हैं। एक आधा मुझे एक्स्ट्रा आता है मैं वो भी लिख दूंगा, एक आधा एक्स्ट्रा लिखने में कोई प्रॉब्लम तो नहीं है, आई क्या माइंड तो नहीं करता?
नो।
नहीं करता, बल्कि शाबाश देता है।
Yes sir.
भाई क्लियर क्वेश्चन है, कोई प्रॉब्लम? अब वो आपसे सुनने की जरूरत तो नहीं है, आपको कौन सा आते होंगे? हाँ ठीक, आगे चलो। क्या आते हैं याद किया? वो पेज याद कर रहे हैं कि नहीं? किस स्टूडेंट को वो सारा पेज याद हो गया है? आइए तो जिस जिस स्टूडेंट को याद हो गया उस स्टूडेंट को इनाम। किस किस ने सारा पेज याद कर लिया?
सर अभी तक पढ़ा ही नहीं सर हमने।
क्लास में कोई है?
सारा तो अभी पढ़ा ही नहीं सर।
सारा नहीं पढ़ा, एक सफा किसने आधा याद कर लिया? आधा याद कर लिया, शाबाश। सिर्फ हालांकि, हालांकि ऑडिटिंग स्टैंडर्ड ये कहते हैं कि management representation is not sufficient appropriate evidence, लेकिन मैं आपकी रिप्रेजेंटेशन पे रिलाई कर रहा हूं, सुनूंगा भी कुछ नहीं। किसने आधा याद कर लिया? आधा, आधा, एक आधा कर लिया, शाबाश। आधा पेज, शाबाश शाबाश शाबाश। और किसने आधा याद किया? दो लर्निंग ऑब्जेक्टिव, आधा, नो नो, शाबाश शाबाश, ले लीजिए। सात, सात नहीं, मैं करूंगा, अच्छा ठीक है। और शाबाश, ये भाई को दे, ये हाइब्रिड क्लास में भी, हाइब्रिड क्लास में कौन हाथ उठाते हैं मुझे ये दीजिए, ये रेड शर्ट वाले में, इधर पीछे भाई आधा किया है कि नहीं किया? चलिए नेक्स्ट अब वापस आते हैं question number seven. Case study है भाई, अलर्ट हो जाइए, केस स्टडी आ रही है आपके सामने। Requirement for each of the above independent matters, independent का मतलब अलग बताना है। State the audit procedure which may be performed by your audit team. Discuss with reason the implication on audit report. Procedure भी बताने हैं, इम्प्लीकेशन भी। अच्छा, प्रोसीजर से बाज़ औक़ात हमें एविडेंस मिल जाता है, बाज़ औक़ात नहीं मिलता। जब मैं इंपैक्ट ऑन रिपोर्ट बताऊं तो किस सिचुएशन को डिस्कस करूं? जिसमें एविडेंस मिल जाता है उसको, या जिसमें एविडेंस नहीं मिलता उसमें, यानी गुड और बैड दोनों सिचुएशन डिस्कस करूं? चलिए ठीक है, बिल्कुल ठीक है, यही करना है। लेकिन फर्ज कीजिए एग्जाम में अगर मेरे पास टाइम कम है, मैं दोनों को डिस्कस नहीं कर सकता, हालांकि दोनों को कर लेना बेहतर है, लेकिन फर्ज किया एग्जाम में टाइम कम है, दोनों को किसको करूं? नेगेटिव वाले को। शाबाश, ये जहन में रखिएगा सुन। तो बातें, अच्छा प्रोसीजर बता रहा है, मैं अपना मार्किंग प्लान बना रहा हूँ। आठ है, दो सिचुएशन है, चार चार होंगे मेरा ख्याल है, एक चार, बाकी ऊंच नीच हो सकती है, बाज़ बात पांच तीन भी होते हैं, वो डिपेंड करता है। इसमें अगर ए, ए, केस एक है, इसके अंदर हो सकता है एक ही सिचुएशन हो, इसमें दो मसले हो, इसमें एक मसला, इसमें दो मसले, तो वो मार्क्स ऊपर नीचे कर सकता है। रफ एस्टिमेट बना रहा हूँ, चार चार, और इम्प्लीकेशन रिपोर्ट पांच पांच तकरीबन, ठीक है। पहले पहला केस, You are a partner in the firm of chartered accountant. Following independent matters are under your consideration. पहला, draft financial statements of Fairlawn Pakistan Limited EPL for the year ended 31st January 2021. For the year ended 31st January 2021. इसको अंडरलाइन कर लूंगा मैं, क्यों किया भला? ईयर एंड सबसीक्वेंट ईयर, बिल्कुल है। Include inventory of 26 million that was purchased on 1 January 2021 for fulfilling a large specialized order of a foreign customer. दो, कौन सा लफ्ज अहम है? खा गए मार। दो, स्पेशलाइज्ड भी, फॉरेन भी, फॉरेन भी। स्पेशलाइज्ड कस्टमर से क्या पता चला? इन्वेंट्री किसी और को नहीं बिक पाएगी, इसको बिकी तो ठीक, वरना फारग है। इन्वेंट्री एनआरवी पे रेड। और फॉरेन से क्या पता चला? फॉरेन करेंसी का रिस्क है, ट्रांसलेशन का, और खास तौर पे ईयर एंड पे उसको अपडेट करना होता है। आगे चलते हैं, कहानी किस तरफ लेके जाता है। दो इश्यूज हमने स्पेशलाइज को अंडरलाइन किया, foreign. Due to sudden imposition of import restriction in the foreign country, customer cancelled the order on 28 जनवरी 2021। अरे उसी साल में, उसी साल वाले तो सारे ऑटोमेटिकली एडजस्टिंग ही होते हैं। The draft financial statement show that EPL's profit before tax is 130 million. अब एक तो हमने पहले देखा ना इशू मटेरियल सिग्निफिकेंस, ठीक है। सबसे पहले मैटर को क्या होना चाहिए इसमें बताइए। Discuss, evaluate the situation, evaluate the situation. क्या करना है? Inventory should be recorded at NRV and foreign currency balance should be updated at using balance sheet rates, balance sheet date के रेट्स। ये पता है ना आपको, फॉरेन करेंसी सीखा हुआ ना। ट्रांजैक्शन पास्ट में हो रहा है, ये रनिंग वाला होगा ना, एक ही डेटा थोड़ी होगा। एक मिनट, अच्छा आपको इससे, मैं इससे ये इंफॉर्मेशन ले रहा हूं कि ये पास्ट में भी इसके साथ ट्रांजैक्शन चल रही हैं और अब ये वाला ऑर्डर भी इसने दिया है। आपको लग रहा है कि पास्ट का अभी इंफॉर्मेशन नहीं है, ये ये भी ठीक है, कोई प्रॉब्लम नहीं, क्योंकि इसमें बड़ी डिस्कशन इन्वेंट्री के ऊपर, ये भी ठीक है। एक क्वेश्चन था उसमें उसने बता दिया था कि इन्वेंट्री है और साथ ही साथ उसने डेटर का क्लोजिंग बैलेंस भी बता दिया था कि इसे इतना रिसीवेबल है। उसमें फिर आपने फॉरेन करेंसी का भी जिक्र करना, डेटर का भी था और फॉरेन करेंसी का भी था। तो यहां पे अब हमारे प्रोसीजर्स क्या होंगे? एनआरवी ऑफ इन्वेंट्री। अब मैं आपसे वो डिटेल डिस्कस नहीं, मैं सिर्फ एनालिसिस करवा रहा हूं, आपको उस जगह तक पहुंचा रहा हूं। देखिए प्रोसीजर आपको मैंने सिखा दी है, एक एक प्रोसीजर बता दिया, याद करने के लिए से पेज भी दे दिया। अब केस स्टडी है, केस स्टडी को पढ़ के आपको एनालाइज करवाना सिखा रहा हूं कि आपने रेलिवेंट एरिया पे कैसे पहुंचना है। अब वो ऑलरेडी पहले चूंकि सिखा चुका हूं, अब दोबारा यहां पे डिस्कस करने की जरूरत तो नहीं है कि एनआरवी के प्रोसीजर क्या होंगे। एनआरवी ऑफ इन्वेंट्री के प्रोसीजर दोबारा डिस्कस करने की जरूरत तो नहीं है, डिस्कस कर चुके हैं, याद है, क्या करेंगे बताइए। अभी तो आपने कहा याद है सर, दोबारा डिस्कस करने की जरूरत ही नहीं है। देखेंगे किसी और को सेल हो सकते हैं, क्या अल्टरनेट यूज है? सेल प्राइस ईयर एंड के बाद क्या है इनकी?
ठीक है, और क्या करेंगे?
मैनेजमेंट का प्रोसेस क्या है एनआरवी को रिपोर्ट करने का, तो उसको इंस्पेक्ट करेंगे।
मैनेजमेंट का प्रोसेस क्या, मैनेजमेंट की इंटेंशन क्या है, इस स्टॉक का क्या करना है, फिजिकल इंस्पेक्शन कर लेंगे।
Yes sir. Calculation Yes sir.
अच्छा एक चीज और मुझे याद आ गई अभी, वो, वो एडवांस ई लेवल पे था, इसमें अगर आपको लगे कि ये रेलिवेंट है तो पिक कर लीजिएगा, वरना पॉइंट छोड़ दीजिएगा। कस्टमर के साथ एग्रीमेंट पढ़ के देखेंगे, in case of breach of agreement क्या किसी पार्टी ने पेनल्टी पे करनी है कि नहीं, और अगर पे करनी है तो उसको भी रिकॉर्ड करना चाहिए। पिक करते हैं, समझ आता है ये पॉइंट, इसको लिख लीजिएगा फिर इसको भी, जहां कहीं ब्रीच ऑफ कॉन्ट्रैक्ट हो डैमेज है, हाँ एग्री हो चुका है, आप फिर आप वैल्यूएट करेंगे ना, फिर कॉन्ट्रैक्ट को पढ़ के देखेंगे, ठीक है, कि ये वर्चुअली सर्टन है कि नहीं। अगर वर्चुअली सर्टन हो तो रिकॉर्ड करेंगे, वरना डिस्क्लोज कर देंगे। भाई वन क्लियर, वन में मेन इशू क्या था? वैल्यूएशन ऑफ इन्वेंट्री के ऊपर, लेकिन इसमें हल्का सा फॉरेन करेंसी का इंपैक्ट भी आया और डैमेजेस का भी आया। अच्छा, अगर ये सब कुछ ठीक रिकॉर्ड हो जाता है तो अनमोडिफाइड हो, लेकिन वैल्यूएशन ऑफ इन्वेंट्री की वजह से की ऑडिट मैटर आएगा। इन्वेंट्री रीवैल्यू, सॉरी एनआरवी भी आ रही है ना, इन्वेंट्री की एनआरवी तकरीबन वैसा ही है जैसे फिक्स एसेट की रिवैल्यूएशन, कॉस्ट में नहीं है तो मार्केट वैल्यू आ रहे होते हैं। और अगर इसकी रिकॉर्डिंग ठीक नहीं की गई, मिस स्टेटमेंट है, इफेक्ट मटीरियल है तो क्वालिफाइड ओपिनियन, परवेसिव है तो एडवर्स मटीरियल है। अच्छा हाँ, इसमें इफ करना ही नहीं है, अमाउंट्स दी हुई है इसमें तो इफ करना ही नहीं है, ठीक है।
Yes sir.
एंड और key auditor shall also refer in key audit matter section, in key audit matter section auditor shall also refer to basis for qualified opinion section. In key audit matter section auditor shall also refer to basis for qualified opinion section. Second issue देखते हैं। During the audit of Stellar Limited, the management informed the audit team that its largest customer, Ether Limited, has recently notified that it will not renew its contract with SL, which is due to expire on 30 जून 2021। सबसे अहम चीज सुने, क्या अगले एक साल के अंदर कस्टमर जा रहा है कि एक साल के बाद? एक साल के अंदर। तो गोइंग कंसर्न अनसर्टेनिटी क्रिएट होगी कि नहीं? ठीक है। Sales from EL constitute 70% of total revenue, percent है, हालांकि लार्जेस्ट बता दिया था, 70% सेल गई, ये क्लाइंट गया तो कंपनी भी गई मुझे तो। The management has further informed that they are in negotiation with EL and are hopeful to retain the customer. Negotiation चल रही है, मैनेजमेंट तो हर चीज में होपफुल ही होती है। हाँ जी बताइए क्या प्रोसीजर परफॉर्म करेंगे? अच्छा दो चीजें, दो मेजर क्वेश्चन मेरा है कि क्या जो इवेंट्स या कंडीशन आइडेंटिफाई होने के बाद एडिशनल प्रोसीजर हमने पढ़े थे, याद है आपको? गोइंग कंसर्न वाले लर्निंग ऑब्जेक्टिव में दो तरह के प्रोसीजर थे, एक थे टू आइडेंटिफाइंग, एक थे ऑन।
Unidentified.
ऑन आइडेंटिफाइंग वाले प्रोसीजर आएंगे कि टू वाले?
हाँ ओन वाले आएंगे, लेकिन ओन वाले में आपने स्पेसिफिक टू इवेंट प्रोसीजर लिखना है पहले, उसके बाद अगर वो मार्क्स पूरे ना हो रहे हों तो आप जनरल वाले भी लिख दें, कैश फ्लो फॉर कॉस्ट है वो भी रेलिवेंट है, वो भी लिख सकते हैं, लेकिन प्रेफरेंस किसको देनी है पहले, स्पेसिफिक तो, तो जनरल भी लिखने की इजाजत है, लेकिन सिर्फ जनरल लिख के खत्म नहीं करना, स्पेसिफिक वाले लाजमी लिखने हैं, जनरल भी लिखें लेकिन स्पेसिफिक वाले, ये बात समझ आ रही है डेटर के हवाले से, कॉन्ट्रैक्ट को इंस्पेक्ट कर लेंगे, निगोशिएशन का स्टेटस देखेंगे, ये रेंट के बाद देखेंगे कॉन्ट्रैक्ट रिन्यू हुआ कि नहीं हुआ, कस्टमर अपडेटेड स्टेटस लेंगे, ठीक है, minutes of the meeting check कर लेंगे, इस कॉन्ट्रैक्ट के बारे में क्या डिस्कशन हो रही है। तो ज-, वो वाले प्रोसीजर गोइंग कंसर्न वाले तो लिखने ही है, लेकिन स्पेसिफिकली भी लिखने हैं, वो जनरल थे, वो हर कंडीशन के साथ फिट हो जाते हैं। बात समझ आ रही है कि नहीं? लेकिन आपने इसको ऊपर अमल नहीं करना, आपने सारे जनरली फिट करने हैं, मुझे पता है आप पेपर में ऐसे ही करते हैं, हालांकि बता रहे हैं वो डेटर वाला मसला है, इस-, इससे रिलेटेड भी तो प्रोसीजर है। तो जन-, ये रूल बताया ना आपको, किसी भी केस स्टडी में कोई भी इवेंट डिस्कस कर दे, अगर प्रोसीजर पूछ रहा है ना, हमने उसको जरूर इंक्लूड करना। इस केस में कोई प्रॉब्लम? ऊपर वाला केस बेसिकली रिलेट करता था वैल्यूएशन ऑफ इन्वेंट्री से, और ये सेकंड वाला रिलेट करता था गोइंग कंसर्न से। जब इवेंट आइडेंटिफाई हो गया तो ऑडिटर ने क्या प्रोसीजर परफॉर्म करने हैं। जी मेरे भाई,
सर ये अगर ईयर के बाद भी इस तरह का ये डाटा चल जाता तो
देखिए ईयर एंड के बाद भी चला जाता तो गोइंग कंसर्न हमेशा एक एडजस्टिंग इवेंट होता है, वो ईयर एंड के बाद भी उसको हम इंक्लूड करें। अच्छा अब मुझे ये बताइए, अगर वो कह देता है कि इसकी अकाउंटिंग और डिस्क्लोजर सही रिकॉर्ड हो गया है, आप इंपैक्ट ऑन रिपोर्ट में किस पॉसिबिलिटी को कवर करते हैं?
मटीरियल।
सिर्फ मटेरियल अनसर्टेनिटी को या के तीनों को? कितने स्टूडेंट्स का ख्याल है इंपैक्ट ऑन रिपोर्ट में सिर्फ एक सिचुएशन गोइंग कंसर्न अनसर्टेनिटी वाली डिस्कस करनी चाहिए? कितनों का ख्याल है तीनों डिस्कस करनी चाहिए? बाकियों का क्या ख्याल है? ऑडिट छोड़े, मुझे अपना ख्याल बताएं क्या है। मेरा ख्याल यह है कि तीनों डिस्कस कर देना बेहतर है, सेफर साइड पे, क्योंकि उसने क्लियरली क्वेश्चन में बताया नहीं कि ऑडिटर का कंक्लूजन क्या है। अब इंपैक्ट ऑन रिपोर्ट डिपेंड करता है ऑडिटर के कंक्लूजन पे, और चूंकि क्वेश्चन में नहीं बताया, तीनों पॉसिबिलिटीज को डिस्कस करना चाहिए। नेक्स्ट, चलो ठीक है, इस वीक में मैंने कहा आपकी चलेगी, ठीक है, कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन नेक्स्ट वीक में फिर मेरी चलेगी। ये हम आज का लेक्चर यहाँ खत्म करते हैं हम। अल्लाह हाफिज।